Welcome to my channel friends. आज बहुत दिनों के बाद मैं आपके लिए एक एजुकेशनल वीडियो लेके आया हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि designing audio amplifier सीरीज़ के मैं चार वीडियोस बना चुका हूँ, जिसके थ्रू मैंने आपको समझाया है कि एक प्रॉपर ऑडियो एम्पलीफायर को किस तरीके से डिज़ाइन करना है। वैसे तो ये बहुत इन डेप्थ वीडियोस नहीं है, लेकिन आपको ठीक ठाक नॉलेज मिल जाएगी कि ऑडियो एम्पलीफायर किस तरीके से काम करता है और किस तरीके से इसकी डिज़ाइनिंग होती है। तो अभी तक अगर आपने पहले के वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो सभी का लिंक नीचे दिया हुआ है, आप सारे वीडियोस देख लीजिए, क्योंकि ये एक इंजीनियरिंग सब्जेक्ट का वीडियो है तो जब तक पहले के वीडियोस आप नहीं देखेंगे तो ये चीज़ आपको समझ में नहीं आएगी। जैसा कि आप जानते हैं, किसी भी एम्पलीफायर स्टेज में चार स्टेजेस हैं, जो कि मैं जो कि मैं स्क्रीन पर आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहला स्टेज होता है इनपुट स्टेज, जहाँ पर जो भी हमारा इनपुट आता है उस सिग्नल को टू ट्रांजिस्टर की हेल्प से, डिफरेंशियल एम्पलीफायर एक्चुअली ये होता है, उसकी हेल्प से हम एम्पलीफाई करते हैं। उसके बाद ये जाता है सेकेंड स्टेज में, जिसको हम वी ए एस यानी कि वोल्टेज एम्पलीफिकेशन स्टेज बोलते हैं। उसके बाद ये हमारा सिग्नल जाता है थर्ड स्टेज, यहाँ पर कि ड्राइवर स्टेज होता है। Because V A S stage में हमारा सिर्फ वोल्टेज गेन होता है, वी ए एस स्टेज के अंदर वोल्टेज एम्पलीफिकेशन तो हो जाता है, लेकिन इतनी पावर नहीं होती है कि डायरेक्टली आपके आउटपुट स्टेज को ड्राइव कर सके। इसलिए हम बीच में ड्राइवर स्टेज लगाते हैं, जिसको आप ड्राइवर ट्रांजिस्टर के नाम से जानते हैं। इस तरीके से हमारा जो भी एम्पलीफायर होता है कॉमर्शियल, वो फोर स्टेज में डिवाइड होता है। कभी-कभी थ्री स्टेजेस भी होते हैं एम्पलीफायर में, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये इनपुट स्टेज है, जहाँ पे एल टी पी पेयर होता है, सी सी एस होता है। इन सब के बारे में वीडियो के पार्ट वन में मैं आपको बता चुका हूँ। सेकेंड स्टेज जो है वोल्टेज एम्पलीफायर स्टेज, इसमें क्लास ए में एक ट्रांजिस्टर लगा होता है जो कि इनपुट स्टेज से आने वाले सिग्नल को एम्पलीफाई करता है। उसके बाद थर्ड स्टेज जो होती है आउटपुट की, तो कभी-कभी अगर छोटा एम्पलीफायर है तो हम थर्ड स्टेज से ही डायरेक्ट आउटपुट ले सकते हैं, दस वाट तक का एम्पलीफायर है तो। लेकिन उससे ज़्यादा पावर का एम्पलीफायर है तो थर्ड स्टेज हमारी ड्राइवर स्टेज हो जाती है और फोर्थ स्टेज हमारी आउटपुट स्टेज हो जाती है। अगर मॉसफेट एम्पलीफायर है तो आप जानते हैं कि मॉसफेट को ड्राइव करने के लिए बहुत ज़्यादा करंट की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वो एक वोल्टेज ड्रिवन डिवाइस है, इसलिए हंड्रेड वाट तक के मॉसफेट एम्पलीफायर में तीन स्टेज से ही काम हमारा चल जाता है, जो कि स्टेजेस आप यहाँ पर देख रहे हैं। किसी भी हाई पावर कॉमर्शियल एम्पलीफायर में आउटपुट स्टेज बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है और सच कहिए तो एम्पलीफायर की डिज़ाइनिंग रिवर्स ऑर्डर में स्टार्ट होती है। सबसे पहले कोई भी क्लाइंट आपके पास आता है या आप भी कहीं पे एम्पलीफायर खरीदने जाते हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन ये होता है कि कितने वाट का ये एम्पलीफायर है। सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि कितने वाट का एम्पलीफायर हमें बनाना है, उसके अकॉर्डिंग हम आउटपुट स्टेज को चूज़ करते हैं, उसके अकॉर्डिंग हमारा ड्राइवर स्टेज होता है और फिर उसके अकॉर्डिंग हमारा वी एस स्टेज होता है और फिर उसको ड्राइव करने के लिए हमारा इनपुट स्टेज होता है। अभी क्वेश्चन ये आता है कि एम्पलीफायर के आउटपुट स्टेज का एक्चुअल वर्क क्या है। अभी तक आपने जो भी एम्पलीफायर डिज़ाइन किया या देखा है वी ए एस स्टेज तक, इसमें सारी एम्पलीफिकेशन हो चुकी है, वोल्टेज का एम्पलीफिकेशन हो चुका है, गेन हमारे पास आ चुका है। लेकिन अब अगर हम इसे लोड के साथ कनेक्ट करेंगे तो ये एम्पलीफायर हमारा फोर या एट ओम के लोड को ड्राइव नहीं कर पाएगा। इसका रीज़न ये है कि up to V S stage जो हमारी डिज़ाइनिंग होती है वो बहुत हाई इम्पीडेंस को ड्राइव करने के लिए बनाई गई होती है। जैसे कि अगर हम वी एस स्टेज की बात करें तो वो एट किलो ओम से ऊपर के रेजिस्टेंस को ड्राइव करने के लिए बनाया गया है। लेकिन हमारा लोड आप जानते हैं कि आठ ओम, चार ओम, टू ओम्स होता है, तो उसको ड्राइव करने के लिए हमें आउटपुट में पावर ट्रांजिस्टर लगाने पड़ते हैं। टेक्निकल लैंग्वेज में कि आउटपुट स्टेज की ज़रूरत क्या होती है, to provide buffering in form of current gain between V S and speaker और लोड। तो आउटपुट स्टेज जो है बफरिंग देता है as a form of current gain हमारे वी एस स्टेज और लोड के बीच में। जैसे कि इस एम्पलीफायर का आप सर्किट देख रहे हैं, इसमें जो भी वोल्टेज एम्पलीफिकेशन और गेन वगैरह होना है वो फर्स्ट स्टेज, सेकेंड स्टेज और थर्ड स्टेज में हो चुका है। फोर्थ स्टेज यानी कि आउटपुट स्टेज में कोई भी वोल्टेज गेन नहीं होता है, इसमें सिर्फ करंट गेन होता है। बेसिकली देखा जाए तो किसी भी एम्पलीफायर का आउटपुट स्टेज वही पुश पुल स्टेज होता है। दो ट्रांजिस्टर लगे होते हैं, एक एनपीएन अपर साइड में लगा होता है पॉजिटिव साइड में, एक पीएनपी लोअर साइड या निगेटिव साइड में लगा होता है। और इस तरीके से ये दोनों मिलकर आपके एक कंप्लीट साइकिल के आधे आधे साइकिल को एम्पलीफाई करते हैं। बेसिक स्ट्रक्चर यही है, लेकिन इसके बहुत सारे वेरिएशन यूज़ होते हैं, वो वेरिएशन मैं आपको दिखा देता हूँ। नॉर्मली किसी भी एम्पलीफायर के आउटपुट स्टेज में इन दो तरीके से आपको आउटपुट पेयर लगा हुआ मिलेगा। यहाँ पर देखिए एक एनपीएन ट्रांजिस्टर है जिसको एक एनपीएन ट्रांजिस्टर ही ड्राइव कर रहा है अपर साइड में यानी कि पॉजिटिव साइड में। यहाँ पर लोअर साइड में एक पीएनपी ट्रांजिस्टर है जिसको एक पीएनपी ट्रांजिस्टर ही ड्राइव कर रहा है। तो जब इस तरीके का ड्राइविंग सर्किट होता है तो इसको हम डार्लिंगटन इमीटर फॉलोअर बोलते हैं, यानी कि एनपीएन को एनपीएन ड्राइव करेगा और पीएनपी को पीएनपी ड्राइव करेगा। जबकि दूसरे तरीके का एक आउटपुट स्टेज होता है जिसमें एनपीएन ट्रांजिस्टर को पीएनपी ट्रांजिस्टर ड्राइव करेगा और पीएनपी ट्रांजिस्टर को एनपीएन ट्रांजिस्टर ड्राइव करेगा। ये भी एक इमीटर फॉलोअर ही है, लेकिन इस टाइप के कॉन्फ़िगरेशन को कंपाउंड पेयर इमीटर फॉलोअर बोलते हैं। ये मेन दो टाइप्स हैं। अब इसमें भी डार्लिंगटन पेयर के कई सारे वेरिएशन हो सकते हैं और सी एफ पी पेयर यानी कि कंपाउंड पेयर के कई सारे वेरिएशन हो सकते हैं। तो दोनों वेरिएशन को मैं आपको दिखा देता हूँ। तो डार्लिंगटन टाइप का जो कॉन्फ़िगरेशन है इसमें तीन टाइप का वेरिएशन होता है। ये ए, बी और सी आप देख रहे हैं। तो पहला टाइप हम देखते हैं तो आप देख रहे हैं कि ड्राइवर ट्रांजिस्टर का इमीटर आपके आउटपुट के बेस से लगा हुआ है और इमीटर आपके आउटपुट से भी लगा हुआ है एक रेजिस्टेंस के थ्रू।
इस रेजिस्टेंस की वैल्यू नॉर्मली 47 ओम से लेके 200 ओम तक की होती है। इस रेजिस्टेंस की वैल्यू को घटा बढ़ाकर हम जो आउटपुट ट्रांजिस्टर है उसका बेस करंट कम या ज़्यादा कर सकते हैं और थोड़ा मोड़ा गेन पर भी फ़र्क पड़ता है। तो ये कॉम्बिनेशन सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। दूसरा ये वाला भी यूज़ होता है, आप देख रहे हैं दोनों अपर और लोअर साइड के ड्राइवर ट्रांजिस्टर के बीच में एक सिंगल रेजिस्टेंस लगा हुआ है। ये कॉम्बिनेशन भी काफ़ी यूज़ होता है। यहाँ पर दोनों साइड में दो रेजिस्टेंस लगे हुए थे। ये थर्ड कॉम्बिनेशन बहुत कम यूज़ होता है। यहाँ पर ड्राइवर ट्रांजिस्टर का एमीटर अपोजिट साइड से अटैच्ड रहता है, यानी कि पॉजिटिव रेल से और निगेटिव रेल से। तो ये कॉम्बिनेशन कम यूज़ होता है, ये दो कॉम्बिनेशन ज़्यादा यूज़ होते हैं, जिसमें ये वाला कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो ये सी एफ पी टाइप का वेरिएशन है आउटपुट का। आप यहाँ पर हमेशा देखेंगे कि पीछे एक एन पी एन तो आगे पी एन पी लगा रहेगा। तो इसमें पहला वेरिएशन ये है जिसमें ड्राइवर ट्रांजिस्टर का इमीटर इसके कलेक्टर से लग गया है और एक सिंगल रेजिस्टेंस दोनों के बीच में लगा हुआ है। दूसरे वेरिएशन में यहाँ पर फिर से एक रेजिस्टेंस लग गया है, यानी कि दो रेजिस्टेंस यूज़ हुए हैं। लेकिन यहाँ पर आप ध्यान देंगे तो दोनों आउटपुट ट्रांजिस्टर एन पी एन के हैं, यानी कि अगर आपको कोई तीस पचपन या सैंतीस तिहत्तर का एम्पलीफायर बनाना है तो इस तरीके का कॉम्बिनेशन आपको यूज़ करना पड़ेगा। और एक ये कॉन्फ़िगरेशन भी है सी एफ पी का, इसको बहुत कम यूज़ करते हैं, लेकिन ये भी क्वासी आउटपुट के लिए है। क्वासी आउटपुट का मतलब जब हमारे पास आउटपुट ट्रांजिस्टर सिमेट्रिकल ना हो, यानी कि जैसे यहाँ पर एक एन पी एन एक पी एन पी का कॉम्बिनेशन लगा हुआ है, दोनों ट्रांजिस्टर अगर आपके एन पी एन या पी एन पी हैं, यानी कि अपर साइड में भी एन पी एन है, लोअर साइड में भी एन पी एन है, या दोनों पी एन पी हैं, तो इस तरीके से कॉन्फ़िगरेशन यूज़ करते हैं। अब एक क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है कि ये दो कॉम्बिनेशन क्यों यूज़ किया जाता है, एक ही तरह का कॉम्बिनेशन क्यों नहीं यूज़ करते। तो देखिए, जो डार्लिंगटन इमीटर फॉलोअर है और कंपाउंड इमीटर फॉलोअर है, यानी कि सी एफ पी, दोनों के अपने फ़ायदे और अपने नुकसान हैं। अगर आपको लो पावर का एम्पलीफायर बनाना है हंड्रेड टू हंड्रेड वाट का, स्पेशली अगर सिंगल पेयर आउटपुट है तो सी एफ पी यूज़ कीजिए, क्योंकि इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पांस बहुत ही अच्छा होता है। डार्लिंगटन पेयर का भी बहुत अच्छा होता है, लेकिन सी एफ पी का कुछ ज़्यादा ही अच्छा होता है। लेकिन सी एफ पी के साथ एक प्रॉब्लम ये है कि अगर हम मल्टीपल आउटपुट ट्रांजिस्टर यूज़ करेंगे, जब हम मल्टीपल आउटपुट डिवाइस यूज़ करते हैं, उस कंडीशन में जो हमारा डार्लिंगटन पेयर है उसमें आप देख रहे हैं सिर्फ एक साइड में ये इमीटर रेजिस्टेंस लगा हुआ है, जो लो वैल्यू का पावर रेजिस्टेंस होता है। लेकिन अगर आप C F P combination use करेंगे तो ऊपर के साइड में भी रेजिस्टेंस लगेगा और नीचे के साइड में भी एक रेजिस्टेंस आपको लगाना पड़ेगा, तो आपकी ओवरऑल कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी। इसलिए मल्टीपल आउटपुट डिवाइसेस अगर लगानी है तो सी एफ पी कॉम्बिनेशन हम यूज़ नहीं करते हैं, डार्लिंगटन कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि सी एफ पी कॉम्बिनेशन जो होता है उसमें थर्मल ट्रैकिंग बहुत ईजी होती है, क्योंकि ये दोनों ट्रांजिस्टर एक साथ मिलके एक ट्रांजिस्टर की तरह काम करते हैं। यहाँ पर दोनों ट्रांजिस्टर का कैरेक्टर अलग-अलग कंट्रोल होता है।
तो अगर आप थर्मल ट्रैकर लगाएंगे तो वो थर्मल ट्रैकर या तो आपके ड्राइवर की टेम्परेचर को ट्रैक करेगा या तो आपके आउटपुट के टेम्परेचर को ट्रैक करके बायस करंट को चेंज करेगा। वैसे दोनों को हम एक ही हीट सिंक पर लगा देते हैं तो इसका भी थर्मल ट्रैकर ठीक काम करता है, लेकिन सी एफ पी स्टेज में बिकॉज दोनों ट्रांजिस्टर इस तरीके से कनेक्टेड होते हैं कि वो एक सिंगल पेयर की तरह काम करते हैं, तो इसका थर्मल ट्रैकर जो है ड्राइवर ट्रांजिस्टर के साथ लगता है और ड्राइवर ट्रांजिस्टर आउटपुट से अलग हीट सिंक पर लगाया जाता है, आउटपुट के साथ नहीं लगाया जाता है। और जो थर्मल ट्रैकिंग ट्रांजिस्टर या डायोड जो भी यहाँ पर लगा होता है वो ड्राइवर के टेम्परेचर को ट्रैक करता है, लेकिन कंट्रोल आपके आउटपुट डिवाइस को भी करता है। कुल मिला के सिंपल वर्ड में कहें तो थर्मल ट्रैकिंग जो होती है वो सी एफ पी स्टेज में बहुत अच्छी होती है। जैसा कि मैंने आपको बताया सभी स्टेज की कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान है, तो अपने अकॉर्डिंग हमें यूज़ करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक सिंपल एम्पलीफायर का सर्किट मैं दिखा रहा हूँ। ये एक स्टैंडर्ड सर्किट है, नॉर्मली मार्केट में सर्किट इसी तरीके से आते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं ऊपर एक पीएनपी ट्रांजिस्टर लगा हुआ है और नीचे एक एनपीएन ट्रांजिस्टर आउटपुट में लगा हुआ है। नॉर्मली इस तरीके के सर्किट जहाँ पर आउटपुट में एक सिंगल पेयर आउटपुट, यानी कि चाहे तो दो तीस पचपन लगे हों या एक pair one nine four three five two double zero का लगा हो, इस तरह का एम्पलीफायर सर्किट मोस्टली 100 वाट का होता है, 50 वाट से लेके 100 वाट तक का होता है। ये डिपेंड करता है कि किस तरह की डिवाइस आउटपुट में यूज़ की गई है। अब क्या होता है कि कई लोग बोलते हैं कि इसका आउटपुट मुझे बढ़ाना है, तो सिंपल लोगों का एक सॉल्यूशन होता है कि चलो ठीक है, इसके साथ मल्टीपल डिवाइस लगा दो, आउटपुट में कई सारे आउटपुट ट्रांजिस्टर लगा दो तो आउटपुट आपकी बढ़ जाएगी। जैसे कि एक किट की फ़ोटो मैं आपको दिखा रहा हूँ, बहुत सारे आउटपुट डिवाइस लगे हुए हैं इसमें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस पेयर इसमें लगा हुआ है और थाउजेंड वाट क्लेम करेगा ये ऑब्वियसली है, जबकि really one nine four three five two double zero के टेन पेयर के हिसाब से आप मैक्सिमम सेवन हंड्रेड वाट तक का आइडियली ले सकते हैं, लेकिन लोग क्लेम करेंगे कि ये थाउजेंड वाट का है। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि एम्पलीफायर की डिज़ाइनिंग स्टार्ट टू एंड जो होती है, जैसे कि यहाँ पर इनपुट स्टेज है, यहाँ पर वी एस है, यहाँ पर ड्राइवर है। तो अगर कोई एक ऐसा सर्किट है जिसकी आउटपुट में सिंगल पेयर आउटपुट डिवाइस लगी है तो उसका वी ए एस या ड्राइवर स्टेज उसी के अकॉर्डिंग बनाया गया है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप 1943 या 5200 का एक पेयर लें तो उसको लगभग 10 से 15 वाट की पावर चाहिए होती है इनपुट पर, तो उसके अकॉर्डिंग ड्राइवर ट्रांजिस्टर लगा होता है कि जो 10 से 15 वाट की पावर उसके इनपुट पर दे सके, और वो 10-15 वाट लेके आउटपुट डिवाइस जो है 100 वाट की पावर आउटपुट में देता है। अब अगर आप वहीं पर मल्टीपल डिवाइस लगा देंगे तो पीछे का स्टेज तो वही है, तो पीछे का स्टेज ओवरलोड हो जाएगा और आपको आउटपुट पावर ज़्यादा नहीं मिल पाएगी। इसलिए सिंपली ये कह देना कि मल्टीपल आउटपुट ट्रांजिस्टर हमने लगा दिए हैं आउटपुट में तो हमारी आउटपुट बढ़ जाएगी, ऐसा नहीं होता है। उसके अकॉर्डिंग आपको पूरे एम्पलीफायर को रीडिज़ाइन करना पड़ेगा। यहाँ पर वी एस स्टेज और ड्राइवर स्टेज पर कम लोड पड़े, उसका एक और तरीका है, उसको ट्रिपल इमीटर फॉलोअर बोलते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर ड्राइवर को ड्राइव करने के लिए एक और ड्राइवर लगाया गया है जिसको प्री ड्राइवर बोलते हैं, यानी कि प्री ड्राइवर, ड्राइवर और उसके बाद आउटपुट स्टेज। इसको टी ई एफ यानी कि ट्रिपल इमीटर फॉलोअर बोलते हैं। इस तरह का आउटपुट स्टेज यूज़ करने से आपके वी ए एस स्टेज पर लोड काफ़ी कम पड़ता है और आपकी आउटपुट बढ़ जाती है, लेकिन तभी बढ़ेगी जब आप सप्लाई वोल्टेज ज़्यादा यूज़ करेंगे। यहाँ पर जितनी आउटपुट स्टेजेस के बारे में मैंने डिस्क्राइब किया, उसके अलावा भी आउटपुट स्टेजेस बहुत टाइप की होती हैं। जैसे एक कैस्कोड टाइप का है, हाई वोल्टेज के लिए यूज़ किया जाता है जब आपके पास उतने वोल्टेज के ट्रांजिस्टर अवेलेबल ना हो। इसके अलावा क्लास एच कॉन्फ़िगरेशन है, क्लास जी कॉन्फ़िगरेशन है, जिसके बारे में मैं आपको पहले ही वीडियोस में बता चुका हूँ। इसी तरीके से मॉसफेट किस तरीके से यूज़ किया जाता है आउटपुट स्टेज में, वो भी मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पर जो ये रेजिस्टेंस आप देख रहे हैं, जो कि आपकी पाँच वाट तीन वाट में यूज़ होती है, पॉइंट वन वन से लेकर पॉइंट फोर सेवन तक, इसको इमीटर डी जनरेशन रेजिस्टेंस बोलते हैं और बहुत इसका इम्पोर्टेंट रोल होता है, क्योंकि सारे ट्रांजिस्टर हमारे आउटपुट में जो लगे होते हैं वो आइडियली हंड्रेड परसेंट मैचिंग नहीं होते हैं, तो ये रेजिस्टेंस लगाने से उनकी मैचिंग आसान हो जाती है और हमारा एम्पलीफायर स्टेबल हो जाता है। लेकिन इसकी वैल्यू बढ़ाने से, यानी कि आपने फोर सेवन कर दिया, वन ओम कर दिया, तो बहुत ज़्यादा पावर लॉस होता है। एम्पलीफायर के आउटपुट स्टेज के बारे में बताने के लिए वैसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन अब मैं अपना वीडियो यहीं पे फिनिश करता हूँ। बाकी सारी जो चीज़ें यहाँ पर छूट गई हैं, जब हम नेक्स्ट वीडियोज़ में किसी एम्पलीफायर सर्किट को डिस्क्राइब करेंगे तो जो चीज़ें यहाँ पर मिस हो गई हैं, छूट गई हैं, वहाँ पर वो सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और इसी के साथ अगले वीडियो तक के लिए okay, tata and bye friends.